गुड मॉर्निंग मैं हूँ यश्करन आज हम देखेंगे हाउ टू एक्सपोर्ट और पॉब्लिक की ओफेट डिजिटल साइनिंग सर्टिटिकेट डी एस्सी डी एस्सी एक्सपोर्ट करने के लिए पहला स्टप क्या है सबसे पहले हम अपनी डी एस्सी की डीजिटल सिकनेचर की जो हमने बनवाई है सर्टिफाइङ अथार्टी से उसको अपने कंप्यूटर से या अपने लैप्टाप की जो वोट है उसमें लगा देना है है तो ड्यॉस्ट क्रने के लिए हमारे पास दो त्रीके तो इसको मैं practically करके दूनों त्रीकों से की हम ड्याय सी को एक्सपोर्ड कर सकते हैं पहला तरीका कौन सा है तो आजंगे मं प्रैक्टिकलि देखते हैं कि पहला त्रीका है Internet Explorer से Internet Explorer Explorer को जैसे ही क्लिक करते हैं तो right hand side पे जो top पे मीनू बार है उसमे tools है tools पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास नीचे tools में option खुल जाएंगी internet options तो internet options को हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये window खुल जाती है लेकिन मैं अब दूसरा तरीका भी बिताता हूँ, कि दूसरा तरीका कौन सा है दूसरा तरीका है, कि हम control panel में जाएंगे control panel में जाने के बाद हम देखते हैं, कि यहाँ पर भी internet options मजूद है तो यह हमने internet option पे click किया, click करने के बाद उपर वाली row में जो tab बने हुए हैं उसमें से हमने content को select करना है, content को select करने के बाद नीचे certificates certificate को click किया, certificate click करने के बाद हमारे पास कितने भी हमारे computer में certificate मजूद है वो नजर आने शुरू हो जाएंगे, तो हमने जिस भी certificate को export करना है, उसमें click करना है तो मैं यह certificate export कर रहा हूँ जो यह blue color में select हो चुका है, इसको हमने export करना है तो यहाँ पर export वाली option है, export को click करेंगे export पर click करने के बाद, जो हमारे पास यह certificate export wizard वाली window खुल जाती है तो इसको हम next कर देंगे next करने के बाद, हमारे पास दूसरी दूसरा page खुल गया है, export private key हमने private key को export नहीं करना है क्योंकि private key को export करने के लिए हमें password डालना पड़ेगा तो इसको हम next कर देते हैं next करने के बाद हम देखते हैं कि export file format यह हमारे पास window open हो जाती है इसको भी हम next करेंगे अभी जो file हमने export करनी है, उसका नाम हमने लिखना है यहाँ पर नाम दे देता हूँ, इसको browse करते हैं browse करने के बाद हम उपर देखते हैं this PC desktop तो आगे यह, इसका मतलब यह है कि यह desktop पे हमारी file से हो जाएगी तो यहाँ पे हमने file का नाम दे दिया है, file का नाम देने के बाद हम save करते हैं और next करते हैं, next करने के बाद फिर हम यहाँ उपर देखते है, completing the certificate export wizard करने के जो हमारा certificate export wizard है, वह complete हो चुका है, तो इसको हम finish कर देते हैं finish करने के बाद हमारे पास यह pop-up message आया है, इसमें दिखा है the export was successful तो हमारी जो DSC export हो चुकी है, अब हम इसको okay कर देते हैं तो अभी हम देखते हैं कि यह desktop पे available है या नहीं तो यह हम देख रहे हैं कि यह desktop पे available है जो अभी हमने export की है, तो यह certificate हमारा export हो चुका है इसको हम click करते हैं और install certificate पे click करेंगे और next करेंगे, फिर next करेंगे और इसके बाद finish करेंगे और okay करेंगे तो हमारा जो certificate है, the import was successful तो हमारा जो certificate है, वो successfully import हो चुका है, इसको हम okay कर देंगे और close कर देंगे तो आज के वीडियो में मैंने आपको जान करेंगे दी कि digital signature certificate को कैसे export किया जाए, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को share करना और इस चैनल को subscribe करना और जो साथ में bell icon का button है, उसको press करना क्योंकि आने वाले समय में मैं आपको बहुत ही important जानकारी देने के लिए नए नए वीडियो बनाता रहूंगा और उसकी notification आपको जल्दी से जल्दी मिले, इसलिए आप bell icon का button press करें, धन्यवाद